दोस्तो हो सकता है आपने न्यूस सुनी होगी आइफोन को लेकर मतलब आइफोन 8 और 8 प्लस आपको मिल रहा होगा 21,999 रुप है आपने कई सारी वीडियो भी हो सकता है देखे हो तो यहां पर एक चीज़ आपको और पताएंगे कि कैसे आपको आइफोन मिल सकता है 11,999 का और इसके पीछे की सचा ही क्या है क्या आपको सच में 21,999 रुप है देने के बाद आइफोन आपको मिल जाएगा तो इन सारी चीज़ों के बारे मैं आपको बताएंगे हेलो दोस्तों मैं हो शोक्रिया था और आप देख रहे है मिस्टर टेक्निकल तो अगर आपने अभी तक च रिटर्न करते हैं तो आपकी 70% की वैलू आपको रिटर्न कर दी जाएगी और यहां पर एक आउफर और है सिटी बैंक की तरफ से जिसमें आपको मिलेगा 10,000 रुपे का इंस्टेंट कैस बैक मतलब आपका फोन हो जाए 11,999 तो ये सारी बाते तो ठीक हैं कि आपको 70% का बा ये वरीड होगा 28 जिन के लिए इसी तरह करके आपको 12 महीने तक रिचार्ज कराना होगा 799 का तभी आप फोन को रिफंड कर पाएंगे ऐसा जो है जियो के आप टर्मेंट कर पाएंगे तो उसमें प्रॉपरली लिखा हुआ है कि आपको 799 का 12 टाइम जो है रिचार्ज करा होगा तभी मतलब एक साल तक आपके पास फोन रहेगा तो आप एक साल तक रिचार्ज करा ये जियो का 799 का तभी आप फोन को रिटन कर पाएंगे और 70% की आपकी वैलू आपस मिल पाएगी हाला कि एक हिसाब से देखे तो काफी अच्छी डील है क्योंकि आइफोन आपको यूज करने के लिए मिल रहा है एक साल के लिए सिर्फ 21,999 में अगर आप सिटी बैंक की उस करेंगे डिबिट कार्ट तो आपको मिल जाएगा 11,999 में तो ये सारी चीज़े काफी अच्छी लग रही है ऑन दा पेपर तो डील अच्छी है बिलकुल आप लेना चाहें या फिर 11,999 में देने के बाद आपको एक साल के लिए आइफोन यूज करने का मौका मिल रहा है तो ये सब बताएगा आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें दोस्तों के साथ और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया